नमस्ति विनुद भाईया नमस्ति विनुद जी नमश्कार और कहां चल दी है सुबह सुबह अनिल जी से मिलने जा रहे थे अच्छा और काम कैसे चल रहा है काम तो सब ठीक ही चल रहा है लेकिन आजकल गाव में तुमारे काम की चर्चा हो रही है अरे कुछ नहीं समीब हैं बाकी तो सब उपर वाले की क्रपा है भाया मुझे लगता है कि आपके ट्रैक्टर के कारोबार को और भी बढ़ाना चाहिए बात तो बिल्कुल सही कह रहा हो तुम अमोल लेकिन इस कारोबार को और कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है आप अलग-अलग प्रकार के काम कर स सुना जरूर है लेकिन इसकी ज्यादा जानकारी मेरे पास नहीं है अलग-शूना है इससे काम बहुत बढ़िया हो ता और अनियल जी का कॉल आ रहा है चलो स्यालवद जी सिऴ कि इस तरह के कामों के लिए फोर विल ड्राइव ट्रैक्टर ही क्यों इसका जवाब तो एक ही आदमी दे सकता है नमस्कार नमस्कार विनोज जी और बताइए काम कैसे चल रहा है आपका काम बहुत ही बढ़िया चल रहा है लेकिन मैं अपने इस ट्रेक्टर के कारोबार को और भी आगे बढ़ाना चाहता हूं और कुछ अलग प्रकार के काम करना चाहता हूं यह तो बहुत ही बढ़िया बात है लेकिन किस प्रकार के काम आप करना चाहते हो जैसे कि लोडर और डोजर का काम पडलिंग का काम यह तो बहुत अच्छी बात है मेरे कुछ दोस्तों ने कहा है कि इस तरह के कामों के लिए ज़्यादा तर फोर विल ड्राइट एक्टर का इस्तेमाल होता है बहुत सही कहा है आपके दोस्तों ने 4-wheel drive का इस्तमाल करने से काम बहुत अच्छा होता है और बहुत जल्दी भी हो जाता है पर कैसे? 4-wheel drive में चारो पईयों में पावर होती है जिससे भार खिशने के लिए ज़्यादा टॉर्क मिलता है वील स्लिपेज कम होने के कारण काम जल्दी हो जाता है खेती के किन कामों के लिए 4-wheel drive टेक्टर का इस्तेमाल किया जा सकता है? जैसे कि अगर सक्त मिट्टी है तो गहरी जुताई के लिए 4-wheel drive का इस्तेमाल कर सकते हो 2-wheel drive की तुलना में 4-wheel drive के अगले पईये बड़े और चोड़े होते है जिसके कारण मिट्टी पर कम दबाव पड़ता है यानि soil compaction कम होता है जिससे फसल की पैदावार भी अच्छी आती है इससे किसान को फाइदा होगा और तुमको ज़्यादा से ज़्यादा काम भी मिलेगा ये तो बहुत ही अच्छी बात बताई आपने सक्त मिट्टी में गहरी जुताई के अलावा धान की खेती में पडलिंग करने के लिए भी 4-wheel drive tractor का इस्तमाल कर सकते हो लेकिन पडलिंग में 4-wheel drive tractor का इस्तमाल करने से क्या फाइदा? 4-wheel drive होने के कारण गिली मिट्टी में इसके टायर नहीं फस्ते और केज विल लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ती इसका इस्तमाल heavy duty applications जैसे loader, dozer और अधिक भार खीचने वाले काम में होता है अगले पईयों में ज़्यादा ताकत मिलने के कारण ज़्यादा भार भी उठा सकते हो पर इसका सही तरीक से इस्तमाल कैसे करना है? 4-wheel drive का इस्तमाल जरूरत के अनुसार ही करना चाहिए अगले पईयों में ब्रेक न होने के कारण जबी भी 4-wheel drive एंगेज हो तो रोड पर अधिकतम रफ्तार 15 किलोमेटर प्रति घंटा ही होनी चाहिए और जबी भी धलान से उतरते हो तो 4-wheel drive को डिसेंगेज करो अच्छा आपके बताये गए इन तरीकों से 4-wheel drive के इस्तमाल से मैं अपने कारोबार को आसानी से आगे बढ़ा सकता हूँ बिलकुल 4-wheel drive का इस्तमाल करने से आपको जरूर फाइदा होगा आपका बहुत बहुत धन्यवाद तो दोस्तों अगर आपको भी ट्रैक्टर संबंदित कोई भी जानकारी पानी है तो आप अपने विशे कमेंड बॉक्स के माद्यम से हम तक पहुँचा सकते हैं और देखते रहिए ट्रैक्टर एंड तरुन